कि ये जो SC ST वर्गीकरण का जो अब supreme court से जो मसला निकल कर आया है, जो कहीं ना कहीं निर्णय दिया गया है, इसको आप किस नजरिए से देखते हैं?
एससी समाज को बांटने का उनका प्रयास है और ये आज से नहीं है, ये कभी इन्होंने ऐसा प्रयास दयानंद सरस्वती जी के माध्यम से आर्य समाज की स्थापना करके पहले भी हुआ है। कि जो लोग जिस समाज में, जिस बिरादरी में समझदार हो गए हैं और वो अपने समाज को समझदार करने के लिए काम करते हैं, अवेयर करते हैं, तो उन लोगों को जो शूद्र समाज से ताल्लुकात रखते हैं, उन लोगों को, उन समझदार लोगों को, पढ़े लिखे लोगों को, उन लोगों को जनेऊ पहना करके उनको आर्य शब्द दिया जाएगा। ये चीज़ इन्होंने ओबीसी में भी लागू की है, क्रीमी लेयर का मामला, तो वहाँ पर भी इन्होंने ऐसे निकाला है, ऐसे भी कर रहे हैं, क्योंकि आज इनको आभास हुआ कि हमको यार ये जैसे समाज, शूद्र समाज जागरूक होता जा रहा है, इनको राष्ट्रपति भी बनाना पड़ रहा है, इनको मंत्रालय भी देने पड़ रहे हैं। उन लोग जो पढ़े लिखे लोग वो भी अपने समाज को अवेयर करने में लगे हुए हैं, तो उन लोगों को क्रीमी लेयर के नाम पे हटा दिया जाएगा कि आगे इनको नौकरी नहीं मिलेगी। तो वाल्मीकि समाज के, चमार बिरादरी के या किसी भी बिरादरी के जो लोग कमज़ोर हैं, जो पढ़ने में अवेयर नहीं हैं, उनको उनको पैसे से कमज़ोर कर दिया जाएगा। वो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पाएंगे, सरकारी स्कूल में शिक्षा नहीं है, तो ये बच्चे वहाँ तक कंपटीशन तक पहुँच ही नहीं पाएंगे। एक बिरादरी को दूसरी बिरादरी से अलग करने का प्रोग्राम नहीं है इन लोगों का। बहुत से लोग सोच रहे हैं कि चमार को गैर चमार से अलग करने का, वाल्मीकि समाज में फूट डालने का, चमार को वाल्मीकि से अलग करने का कार्यक्रम है। ये तो उद्देश्य उनका पूरा हो रहा है, लेकिन उसके पीछे जो हिडन जो उनका मोटिव है ना, वो ये है कि वाल्मीकि समाज में जो लोग पढ़ लिख करके आगे बढ़ गए हैं, नौकरी में पहुंच गए हैं, अच्छे मकान बन गए हैं, उनको भी वाल्मीकि समाज के कमजोर वर्ग से अलग किया जाए।
या कि कांग्रेस और समाजवादी पार्टी एक पिच पर काम कर रही थी, वो है संविधान बचाओ, आरक्षण बचाओ, जातिगत जनगणना हम कराएंगे। लेकिन आज देश के अंदर इस SC ST के रिजर्वेशन के वर्गीकरण का जो मुद्दा आया है, इस पर न rahul gandhi की कोई टिप्पणी नजर आ रही है, न समाजवादी पार्टी के akhilesh yadav की बातें कही जा रही है, लेकिन सीधे-सीधे विरोध नहीं किया जा रहा, बातों को घुमाने का काम किया जा रहा है। साथियों जय भीम, मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं national chaupal. देश में SC ST reservation के वर्गीकरण का मामला सबसे ज्यादा गरमाया हुआ है।
बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन mayawati के जरिए इस मसले पर लगातार अपनी प्रतिक्रियाएं दी जा रही है। प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बहन mayawati ने की है। लेकिन अगर बात करेंगे भारतीय जनता पार्टी की या फिर इंडिया गठबंधन की अगुवाई करने वाली कांग्रेस की, इन दोनों राजनीतिक पार्टियों से ठोस जो जवाब है वो बिल्कुल भी नहीं देखा जा रहा। समाजवादी पार्टी के माध्यम से भी लगातार चुप्पी जारी है और इसके साथ साथ अब कांग्रेस के माध्यम से फिर rahul gandhi हो या फिर मल्लिकार्जुन खड़गे हो, इनके माध्यम से भी ये चुप्पी लगातार बरकरार देखी जा रही है। इस पूरे के पूरे मसले की तह तक हम जाने की कोशिश करेंगे और आखिर तमाम तरीके की जो चीजें देश में चल रही है उस पर लेकर भी हम खास चर्चा और बातचीत करने वाले हैं। मेरे साथ मौजूद है बहुजन समाज पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहे जयप्रकाश सिंह जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। और सबसे पहला यही सवाल है कि ये जो SC ST वर्गीकरण का जो अब supreme court से जो मसला निकल कर आया है, जो, अ, कहीं ना कहीं निर्णय दिया गया है, इसको आप किस नजरिए से देखते हैं?
देखिए, ये एससी समाज को बांटने का उनका प्रयास है
जी।
और ये आज से नहीं है। ये कभी इन्होंने ऐसा प्रयास दयानंद सरस्वती जी के माध्यम से आर्य समाज की स्थापना करके पहले भी हुआ है।
हम्म।
आर्य समाज की स्थापना का मतलब ये है कि जो लोग जिस समाज में, जिस बिरादरी में
जी।
समझदार हो गए हैं
हम्म।
और वो अपने समाज को समझदार करने के लिए काम करते हैं, अवेयर करते हैं, तो उन लोगों को जो शूद्र समाज से ताल्लुकात रखते हैं, उन लोगों को, उन समझदार लोगों को, पढ़े लिखे लोगों को, उन लोगों को जनेऊ पहना करके उनको आर्य शब्द दिया जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आर्य मतलब सर्वश्रेष्ठ।
हम्म।
इसका मतलब ये है कि अब आप इस जाति के सदस्य नहीं रहे हो, आप सर्वश्रेष्ठ हो गए हो, आप इनसे श्रेष्ठ हो गए हो।
हम्म।
ये जिनके जिस जाति से आप बिलोंग करते थे वो और सदस्य जो हैं आपकी जाति के, उनके पास जनेऊ नहीं है, आपके पास जनेऊ है, तो आप इनसे हट जाओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये उनका, उनको उन्हीं की बिरादरी से हटाने का कार्यक्रम था।
जी।
ऐसे ही अब जो है, इस, इस बात का जिक्र बाबा साहब ने अपने वॉल्यूम्स में लिखा है।
हम्म।
इस ऐसे ही जो लोग एससी समाज में, एसटी समाज में जो बिरादरियां,
हम्म।
सभी बिरादरियां
हम्म।
में से पढ़ लिख करके लोग सरकारी नौकरी में पहुंच करके या बिजनेस करके या किसी भी प्रकार से मजबूत हो करके अपनी बुद्धि का, अपने पैसे का, अपने संसाधन का इस्तेमाल अपने समाज, अपने वर्गों के उत्थान के लिए, अवेयर करने के लिए जो लोग काम कर रहे हैं वो इन लोगों को खटक गए।
हम्म।
कि अगर ये लोग इसी प्रकार से काम करते रहे तो हमारी व्यवस्था को भी खतरा है और हमारी सत्ता को भी खतरा है। उसके लिए इन्होंने जगह जगह पे कई बार ऐसा देख लिया है। जैसे उत्तर प्रदेश में साहब कांशीराम जी ने इनसे सत्ता की कुर्सी निकाली। आज इनको मजबूरी में आकर के जो ये मूवमेंट चल रहा है इन समाज के लोगों का, शूद्र समाज के लोगों का, ये चीज़ इन्होंने ओबीसी में भी लागू की है, क्रीमी लेयर का मामला। तो वहाँ पर भी इन्होंने ऐसे निकाला है, ऐसे भी कर रहे हैं, क्योंकि आज इनको आभास हुआ कि हमको यार ये जैसे समाज, शूद्र समाज जागरूक होता जा रहा है, इनको राष्ट्रपति भी बनाना पड़ रहा है, इनको मंत्रालय भी देने पड़ रहे हैं, इनकी बातें भी माननी पड़ रही हैं। तो इस इस समाज में से जिस, जिन जिन बिरादरियों में, सभी बिरादरियों में से जो जो लोग अवेयर हो गए हैं, उनको जिन कारणों से अवेयर हुए हैं, शिक्षा से, नौकरी से और मजबूती से, पैसे से, उन लोगों को क्रीमी लेयर के नाम पर अलग कर दिया जाए। जब वो अलग कर दिए जाएंगे तो उनके जो लोग अवेयर नहीं हैं या नौकरी में नहीं हैं या ऐसे सामान्य लोग हैं, वे लोग उन लोगों से अलग हो जाएंगे, अवेयर लोगों से। तो ये इस तरह से अलग होने से इनमें फूट पड़ जाएगी। इस फूट पड़ जाने से ये मूवमेंट जो है धीरे धीरे इन लोगों के द्वारा जो चल रहा है संसाधन जुटा करके, बुद्धि, पैसा, समय, रिसोर्सेज, इनको जुटा करके जो ये मूवमेंट ये चला रहे हैं, ये मूवमेंट इनका धीरे धीरे 10-20 साल में ये ख़त्म हो जाएगा। और
सर, और क्या क्या आपको लगता है कि क्या इसके फायदे, क्या नुकसान है? फायदे आपको क्या लगते हैं इस जजमेंट के बाद और नुकसान क्या है इसके?
देखिए, फ़ायदा इसमें कुछ नहीं है, इसमें टोटल नुकसान है। ये मैं कहता आया हूँ, मैं काफ़ी वीडियोज़ में मैं बोला हूँ, ये एक बिरादरी को दूसरी बिरादरी से अलग करने का प्रोग्राम नहीं है इन लोगों का। बहुत से लोग सोच रहे हैं कि चमार को गैर चमार से अलग करने का, वाल्मीकि समाज में फूट डालने का, चमार को वाल्मीकि से अलग करने का कार्यक्रम है।
जी जी।
ये तो उद्देश्य उनका पूरा हो रहा है, लेकिन उसके पीछे जो हिडन जो उनका मोटिव है ना, वो ये है कि वाल्मीकि समाज में जो लोग पढ़ लिख करके आगे बढ़ गए हैं, नौकरी में पहुंच गए हैं, अच्छे मकान बन गए हैं, उनको भी वाल्मीकि समाज के कमजोर वर्ग से अलग किया जाए।
ये कैसे?
ये ऐसे कि मान लीजिए जिस परिवार के अंदर नौकरी लग गई, सरकारी नौकरी लग गई, वो अब मैंने, मेरे बहुत से साथी हैं, अधिकारी हैं, एक्सियन हैं, इंजीनियर हैं, डॉक्टर प्रोफेसर हैं वाल्मीकि समाज के। आप देखते होगे पवार वो लड़की है हमारी, वो उन लोग जो पढ़े लिखे लोग वो भी अपने समाज को अवेयर करने में लगे हुए हैं। तो उन लोगों को क्रीमी लेयर के नाम पे हटा दिया जाएगा कि आगे इनको नौकरी नहीं मिलेगी। तो वाल्मीकि समाज के, चमार बिरादरी के या किसी भी बिरादरी के जो लोग कमजोर हैं, जो पढ़ने में अवेयर नहीं है उनको उनको पैसे से कमज़ोर कर दिया जाएगा, वो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पाएंगे, सरकारी स्कूल में शिक्षा नहीं है, तो ये बच्चे वहाँ तक कंपटीशन तक पहुँच ही नहीं पाएंगे इनके। और जो पहुँच सकते हैं, पढ़ लिख करके इस स्थिति में पहुँच गए हैं, उनको क्रीमी लेयर पे आउट कर दिया जाएगा। तो ये वाल्मीकि को वाल्मीकि से अलग करने का प्रोग्राम है। वाल्मीकि समाज के बुद्धिजीवी वर्ग को, बुद्धिजीवी लोगों को सामान्य लोगों से अलग करने का प्रोग्राम है। चमार बिरादरी के बुद्धिजीवी वर्ग को सामान्य सब लोगों से अलग करने का उसी के बिरादरी के अंदर का प्रोग्राम है। ये इनको वहाँ तक जो लोग नहीं पहुँच पाए हैं वहाँ तक पहुँचाने का प्रोग्राम नहीं है, बल्कि जो लोग वहाँ तक पहुँच रहे हैं उनको वहाँ से क्रीमी लेयर के नाम पे हटाने का प्रोग्राम है। तो जो लोग पहुँच नहीं सकते उनको पहुँच नहीं देंगे, पहुँचने नहीं देंगे, और जो पहुँच गए हैं उनको क्रीमी लेयर के नाम पे हटा करके हंड्रेड परसेंट एडुकेट रिप्रेजेंटेशन को ख़त्म करने का कार्यक्रम है कि आपका सरकार के अंदर कोई हस्तक्षेप नहीं रहेगा, ना विभाग में ना किसी चीज़ में। ऐसे करते करते दस पंद्रह बीस साल के बाद पहले ये इसकी कमर तोड़ेंगे और उसके बाद में ये आरक्षण जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन है उसको भी हंड्रेड परसेंट आउट कर देंगे, और उसके बाद ना तो तुम्हारा सदन में कोई व्यक्ति होगा और ना ही किसी विभाग में तुम्हारा व्यक्ति होगा। ये वर्ग हंड्रेड परसेंट गुलाम बन जाएगा। ये इनका प्रोग्राम है।
इस जजमेंट के बाद लगातार चर्चा देखी जा रही है कि जो पहली पीढ़ी का जो रिजर्वेशन है जो उसको मिला है, तो उस फायदे के बाद अब वो उस फायदे को जो मिला है उसके बाद अब उस अगली पीढ़ी को उसकी कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसकी उसकी पीढ़ी पहली पीढ़ी को तो मिल चुका है। ये भी लगातार बात चल रही है और उसको छोड़ देना चाहिए अपना रिजर्वेशन।
ये बात ये बात चल रही है, इसमें हमको इंटेंशन ऑफ द लेजिस्लेशन को समझना पड़ेगा कि जिस उद्देश्य को लेकर के संविधान बनाया गया, ये आर्टिकल्स बनाए गए फिफ्टीन फोर, सिक्सटीन फोर, तीन सौ चालीस, इकतालीस, बयालीस, ये जो आर्टिकल्स बनाए गए इनके पीछे इंटेंशन क्या थी बनाने वालों की। ये किसी वर्ग को गरीबी से बाहर निकालने का कार्यक्रम नहीं है। आर्टिकल सिक्सटीन फोर के क्लॉज में लिखा हुआ है कि एडुकेट रिप्रेजेंटेशन का यह है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, जो साहब कांशीराम ने कहा था। इस वर्ग का रिप्रेजेंटेशन गवर्नमेंट के विभागों में होना चाहिए। ये वहाँ से अगर किसी एक वर्ग ने सरकारी नौकरी मिल गई, अगले वर्ग को नहीं दी जाएगी, यही तो वो कह रहे हैं। ये तो तब होता है जब अगर कोई समाज अमीर हो गया है, कोई परिवार अमीर हो गया है, तो उसको वहां से हटाया जाए, ये तब तो लागू होती है ये बात। लेकिन यहाँ पर बात यह है कि आप इस बात को कह भी रहे हो, ये नियम इन्होंने पंजाब में लागू किया 2004 में कि भाई 25 परसेंट जो रिजर्वेशन है उसका साढ़े बारह परसेंट मतलब 50 परसेंट हम वाल्मीकि समाज के रिजर्व करते हैं। लेकिन वाल्मीकि समाज को आज 20 साल हो गए, लेकिन वो सरकारी हिस्से में तो पहुंच नहीं पाया। इसका मतलब तुमने 50 परसेंट रिजर्वेशन खराब कर दिया और उसको वहां तक पहुंचने नहीं दिया। तो ये इनका ये प्रोग्राम है कि भाई अगर इनका ये कहते हैं कि भाई हमें पहुंचाना है तो 22 परसेंट रिजर्वेशन है, साढ़े बाईस परसेंट एस सी और एस टी का, और साढ़े सात परसेंट तक भर पाता है दोनों का, पंद्रह परसेंट कोटा खाली है।
जी।
अगर पंद्रह परसेंट कोटा खाली है तो ये कैसे माना जा सकता है कि एक जाति पूरा अधिकार खा रही है दूसरी बिरादरी का? अगर वो सारे अधिकार खा लेती दूसरी बिरादरी का एक बिरादरी, तो वो पंद्रह परसेंट कोटा खाली कैसे रहता, जिसको तुम बैकलॉग बोलते हो।
जी। जी।
इसका मतलब। और दूसरी बात, आप ये कहते हो कि ये बिरादरी वहां तक नहीं पहुंची और बिरादरी पहुंच गई। ये बिरादरी क्यों नहीं पहुंची, इसके लिए जिम्मेदार कौन है इस सत्तर साल के अंदर? ये समाज वहां तक क्यों नहीं पहुंचा? तुमने इस समाज को बीएड, टेट क्वालिफाई, अच्छी अच्छी नौकरी तक पहुंचाने के लिए तुम्हारे प्रोग्राम क्यों नहीं चले? जब तुमने वाल्मीकि समाज को 50 परसेंट रिजर्वेशन दिया
जी।
तो तुमने उन लोगों को पहुंचाया क्यों नहीं? तुमने ये क्यों नहीं देखा कि इस रिजर्वेशन का ये कोटा पूरा क्यों नहीं हो रहा है? क्या तुमने ऐसा कोई प्रोग्राम चलाया वाल्मीकि समाज के लिए कि चलो वाल्मीकि भाई और सरकारी स्कूल में जाके पढ़ो, आप लोग पढ़ो, हम आपको स्कॉलरशिप देते हैं, हम आपको जो है रिजर्वेशन देते हैं, पढ़ाई के क्षेत्र में हम आपको कुछ विशेष अधिकार देते हैं। ऐसा कोई अभियान नहीं चला। इनका उद्देश्य किसी भी बिरादरी को वहाँ तक पहुँचाने का नहीं है, बल्कि उस बिरादरी में से जो लोग पहुँच गए हैं, जो कंपटीशन बीट करते हैं, और ख़ास तौर से कंपटीशन से भी दिक्कत नहीं है, दिक्कत ये है कि जो लोग अवेयर हो गए हैं और अपने समाज को तैयार कर रहे हैं। आज हर एक बिरादरी का पढ़ा लिखा व्यक्ति अपनी बिरादरी को तैयार करने के लिए लगा हुआ है, चाहे वो यादव हो, चाहे जाट हो, चाहे गुर्जर हो, चाहे तेली हो, चाहे कुम्हार हो, चाहे लोहार हो, चाहे एस सी एस टी गौड़ बिरादरी हो। और जो लोग ये पढ़ लिख गए हैं तो उनको बाबा साहब कहाँ से हमने कहा कि भाई तुम यहाँ तक जो पहुँचे हो ये बाबा साहब रिजर्वेशन की देन है, तो पे बैक टू सोसाइटी के लिए काम करो। तो ये लोग लग गए फिर काम पे।
जब लग गए तो इनकी व्यवस्था हिलने लगी, इनका स्ट्रक्चर हिलने लगा, इनकी सत्ता हिलने लगी। तो इसलिए इन लोगों ने ये प्रोग्राम चलाया कि इनको आउट किया जाए।
देश में ये मुद्दा जिस तरीके से अब तुल पकड़ चुका है, लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। लोकसभा 2024 के चुनाव गए सर, उस दौरान देखा गया कि कांग्रेस और समाजवादी पार्टी एक पिच पर काम कर रही थी, वो है संविधान बचाओ, आरक्षण बचाओ, जातिगत जनगणना हम कराएंगे। लेकिन आज देश के अंदर इस SC ST के रिजर्वेशन के वर्गीकरण का जो मुद्दा आया है, इस पर न rahul gandhi की कोई टिप्पणी नजर आ रही है, न समाजवादी पार्टी के akhilesh yadav की बातें कही जा रही है, लेकिन सीधे-सीधे विरोध नहीं किया जा रहा, बातों को घुमाने का काम किया जा रहा है। और बहन mayawati इस पूरे के पूरे मसले पर गंभीर है। ये चीजें क्यों होते हुए नजर आ रही है?
देखिए, ये तो बहन जी भी पहले से कहती रही हैं और साहब कांशीराम भी कहते रहे हैं कि ये एक सांपनाथ एक नागनाथ है, उसका हिस्सा ये समाजवादी पार्टी भी है। ये वही समाजवादी पार्टी है जिसने आरक्षण का बिल पढ़वाया, ये वही समाजवादी पार्टी है जिसने हमारे स्मारक को अय्यासी का अड्डा बताया, ये वही समाजवाद पार्ट समाजवादी पार्टी है जिसने हमारे महापुरुषों के नाम पे जो ज़िले रखे गए थे उनको चेंज किया। तो ये इसकी सोच ही नहीं है वहाँ तक, ये केवल वोट लेने का इनका कार्यक्रम है। और कांग्रेस के साथ तो हमारा विचार पहले से नहीं मिला। हमारी पूरी bsp का जो मूवमेंट खड़ा हुआ है बहुजन समाज का, वो एंटी कांग्रेस हुआ है। कांग्रेस अगर सही होती तो bsp बनाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती। तो कहीं ना कहीं हम तो कहते भी रहते हैं कि जो समाज ये कह कर के गया था कि बीजेपी को हराने के लिए संविधान की वजह से, बदलने की वजह से हम इंडिया गठबंधन को वोट कास्ट कर रहे हैं, बामसेफ का, हमारे समाज के लोग जो मूवमेंट को पहले सपोर्ट करते थे, आज वो लोग दोनों के दोनों उनके जो दोनों भैया जो हैं, ये rahul gandhi अखिलेश दोनों भाग गए, मैदान छोड़ कर गए। लेकिन बहन जी आज भी इतना सब कुछ होने के बावजूद भी बहन जी आपके साथ खड़ी हुई है। तो इसके लिए आज समाज इस बात को सोच रहा है कि अपना अपना होता है, अपने का दर्द अपने का होता है। तो कहीं ना कहीं इसका खामियाजा आने वाले चुनाव में सपा को और कांग्रेस को भुगतना पड़ेगा। और अभी पांच सीटों पर चुनाव हुआ है उत्तर प्रदेश में, उपचुनाव उस पर जिला पंचायत सदस्यों पर, उसमें से तीन सीट बहुजन समाज पार्टी जीती है। इसका मतलब वोट वापस आ रहा है, जो वोट उधर चला गया था। तो कहीं ना कहीं ओबीसी का मामला हो, ये ओबीसी समाज से तो ताल्लुकात रख सकते हैं akhilesh yadav जी, लेकिन ये विचारधारा से ताल्लुकात नहीं रखते हैं। इसलिए ये बात धीरे धीरे लोगों के समझ में आ रही है।
अब जिस तरीके से हम पूरा मसला पूरे तरीके से गरमाया हुआ है, मल्लिकार्जुन खड़गे का एक बयान आता है आरक्षण को लेकर। उनका ये साफ तौर पर कहना है कि देश में जो आरक्षण है वो आरक्षण नेहरू जी और गांधी जी के बदौलत मिला है, उनका योगदान है, ये बात वो कह रहे हैं।
ये तो बात सही है कि जो मिला है वो गांधी जी नेहरू जी की वजह से मिला है, लेकिन जो हमको चाहिए था बाबा साहब वाला वो नहीं मिल पाया। इसके लिए हम उनको दोषी मानते हैं, गांधी जी का नेहरू को जिम्मेदार मानते हैं। जो असली आरक्षण था कि ऐसी समाज के लोग ही खड़े होंगे और ऐसी समाज के लोग ही वोट डालेंगे, आरक्षण तो ये था असली। इससे तो चमचे इकट्ठे होते हैं, अगर उसमें सामान्य लोग भी वोट डालेंगे तो ये आरक्षण हमको नहीं चाहिए था। इसलिए अगर ये ऐसी बात कहते हैं तो इसके लिए तो हम फिर हम इनसे ये भी कहेंगे कि आपने असली आरक्षण को लागू क्यों नहीं होने दिया जिसको बाबा साहब चाहते थे। और जब तक वो असली आरक्षण लागू नहीं होगा तो सरकारी विभागों के अंदर भी असली आरक्षण रिजर्वेशन नहीं हो सकता पूरा, क्योंकि उसको लागू करने वाले लोग जो रिजर्व कोटा, कोटा से गए हैं वो वहाँ विरोध ही नहीं कर पाते हैं। वो ये नहीं पूछ पाते सरकार से कि भाई तुम्हारा जो यो जो ये कोटा खाली क्यों है, ये बैकलॉग क्यों है। इसका मतलब इस रिजर्वेशन का, नौकरी वाले रिजर्वेशन का, पढ़ाई वाले रिजर्वेशन का, स्कॉलरशिप वाले रिजर्वेशन का संबंध जो है वो सीधा सीधा पॉलिटिकल रिजर्वेशन से है। अगर तुमने हमारा पॉलिटिकल रिजर्वेशन तुमने हमारा ख़राब किया है, उसी की वजह से हमारा ये नौकरी वाला रिजर्वेशन ख़राब हुआ है। तो इसके लिए अगर आप ऐसी बात करते हैं तो इसके लिए हम दोषी करार देते हैं हम आपको। जी।
देश के अंदर अभी हरियाणा में अगर बात करेंगे तो विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। बहुजन समाज पार्टी के जो नेशनल कोऑर्डिनेटर akashanand, उनकी लगातार रैलियां शुरू है। उनके साथ जो मुख्यमंत्री के इस गठबंधन के बसपा और इन लोग के दावेदार अभय चौटाला जी भी मौजूद है। ये गठबंधन को आप किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि बसपा और इन लोग का गठबंधन इसके पहले भी हुआ था, लेकिन वो चुनाव आते तक के वो नहीं टिक पाए, लेकिन अब दूसरी बार ये गठबंधन हुआ है। अब ये चुनाव हरियाणा का जो होने वाला है, ये कितना आवश्यक हो जाता है बसपा के और इन लोग के लिए?
देखिए, ज़रूरी है, दोनों के लिए ज़रूरी है। और इनसे पहले एक जेजेपी पार्टी बनी थी अभय चौटाला वाले परिवार से, दुष्यंत चौटाला जो उनका भतीजा है शायद उनका, और उसने दस सीटें जीत भी ली थी और वो बीजेपी के खिलाफ होकर के जीती थी और बीजेपी में जाके वो डिप्टी सीएम बन गए थे।
जी।
तो अब जाट समाज में जो चेहरा बचता है वो अभय चौटाला ही बचते हैं। जेजेपी बना करके और वहाँ जा कर के वो लड़का अब क्या नाम दुष्यंत, वो तो अब ख़राब हो गया है, ना तो वो बीजेपी का रहा है और ना वो जाट समाज का रहा है, उसका मामला तो गंभीर हो गया। लेकिन कहीं ना कहीं ये अपनी जगह पर स्टैंड रहे अभय चौटाला जी, जो उनके चाचा लगते हैं साथ। तो उसके साथ में विचार के आधार पर जो है बहन जी ने ये गठबंधन किया है, तो आ, अच्छे रिजल्ट आने की संभावनाएं हैं।
जी।
लेकिन इसमें जो मूल बात समझने वाली वो है वो ये है कि अगर ऐसा ना हो जैसा हमारे साथ होता आया है कि बसपा का कोर वोट तो उधर चला जाए जहाँ पर जे जे जहाँ पर इनकी इनेलो चुनाव लड़े, बसपा कोर वोट वहाँ चला जाए और वो कुछ सीटें जीत भी जाएं।
हम्म, किस तरीके से? जी।
लेकिन इनेलो का या जाट समाज का जो कोर वोट है जहाँ बसपा चुनाव लड़े वहाँ पर वो वोट ना पड़े, तो हम चुनाव हार जाएं, बसपा चुनाव हार जाए और वो अपनी कुछ सीटें जीत जाएं। तो ये भी एक तरीके से बसपा के साथ साथ बसपा से ज़्यादा धोखा ये इनेलो के साथ होगा, ये अभय चौटाला जी के साथ होगा। जाट समाज के लोगों को ये बात समझानी पड़ेगी कि हम विधायक बनाना चाहते हैं, लेकिन आप तो सीएम बनाना चाहते हो, इसलिए आपको अपनी संख्या बढ़ानी पड़ेगी, अपनी गिनती उसमें जो जानकारी मिल रही है कि उनकी संख्या कम आ रही है।
जी।
और आपको इस बात को समझना पड़ेगा कि ऐसा मत कर देना कि आप अपनी तो सीटें निकाल लो, अब बसपा को आप हरा दो, तो बसपा अगर हार गई, कल को तुमको दस पाँच विधायक की जरूरत पड़ गई, अब बसपा को तुमने एक भी नहीं जिताया, तो फिर वहां पर आपको दिक्कत आएगी सीएम बनने में। और जब बसपा के पास दस पाँच विधायक होंगे जो आपके पास कम पड़ेंगे, तो हो सकता है ये आपको मिलकर के एक साथ आपको विधायक बना देंगे। तो इसलिए जाट समाज के लोगों को समझाना पड़ेगा हमको कि सीएम बनना है आपको, हमें विधायक बनना है बसपा को, आपको सीएम बनना है, तो आपकी भागीदारी ज़्यादा होनी चाहिए, संख्या ज़्यादा होनी चाहिए, आपका प्रयास ज़्यादा अच्छा होना चाहिए। इस बात को समझाने में अगर मीटिंग्स के माध्यम से हम सफल हो गए तो ये संगठन सफल होगा, वरना ऐसे संगठन पहले भी कई बार बने हैं जिनमें हमको सफलताएं नहीं मिली हैं। तो मूल बात जो है वो ये समझाना है हमें जाट समाज के लोगों को, जो मैंने बताया है।
जी। कांग्रेस की जो वापसी हरियाणा में हम देख सकते हैं, क्योंकि लोकसभा जो चुनाव हुआ उसमें से 10 में से 5 सीटें ये कांग्रेस जीत पाई है। और इस बार जो दावेदारी है वो कांग्रेस के बीच में जो दलित समाज का नेतृत्व के तौर पर शैलजा कुमारी की भी देखी जा रही है, भूपेंद्र हुड्डा की भी देखी जा रही है। तो ये भी एक रणनीति कहीं ना कहीं कांग्रेस के बीच में चल रही है। दोनों अपनी अपनी दावेदारी मुख्यमंत्री के तौर पर ठोक रहे हैं। ऐसे में क्या जो दलित समाज है, क्या फिर एक बार कांग्रेस पर विश्वास कर सकता है हरियाणा में?
देखिए, कर सकता है ये तो अलग बात है, करता ही आया है। उत्तर प्रदेश के बाहर अधिकांश हमारा समाज कांग्रेस को वोट कास्ट करता है, लेकिन उद्देश्य पूरे नहीं हो पा रहे हैं, ना हो सकते हैं कभी ज़िंदगी में। मैं तो ये कहता हूँ अपने ऐसे समाज के लोगों से भी, शूद्र समाज के सभी लोगों से, मुस्लिम समाज भी उसमें इंक्लूड है, कि भाई तुम कांग्रेस को हराने के लिए बीजेपी को वोट देते हो, बीजेपी को हराने के लिए कांग्रेस को देते हो। एक बार तुम अपने दस पाँच विधायक निकाल करके ऐसी स्थिति में वहां पर नब्बे सीट है, नब्बे सीट में केवल नौ सीट आपको जीतनी है बसपा को, दस परसेंट आपको सीट जीतनी है, और फोर्टी सिक्स ना तो कांग्रेस के हो पाएंगे ना बीजेपी के हो पाएंगे। इस बीच में तुम्हारे दोनों गठबंधन के पंद्रह विधायक भी जीत गए तो तुम अपना दावा ठोक सकते हो।
भैया कांग्रेस के भैया तू भी आ जा, बीजेपी के भैया तू भी आ जा, लेकिन मैं हम हम दुष्यंत चौटाला नहीं है कि हम समर्थन देकर तुम्हारा सीएम बनाएंगे। हम bsp इनेलो हैं, हम समर्थन लेके सीएम अपना खुद बनाएंगे। और अपने जिस उद्देश्य के लिए हमने ये काम शुरू किया है, संविधान को लागू करना, हम संविधान को लागू करेंगे, बैकलॉग को पूरा भरेंगे, किसी भी बिरादरी का कोई भी हक नहीं मरने देंगे। ऐसा क्यों नहीं सोचना चाहिए हमारे समाज के लोगों को? सबसे ज़्यादा संख्या है हमारी बिरादरी की वहाँ पर, यूपी के जैसी संख्या है, पंजाब के जैसी संख्या है, एरिया सारा वही पड़ जाता है ये पंजाब तक का। तो क्यों ना हमको अपनी ताकत बनानी चाहिए। तो मैं यही निवेदन करता हूँ समाज के लोगों से जो मूवमेंट को समझते हैं कि बीजेपी को हराने, हराने के लिए कांग्रेस को जिताने का ठेका लेना बंद करो, अपनी ताकत दिखाओ। साहब कांशीराम ने कहा था कि ये ठेका लेना बंद करो, इन ठेके को तुम बहुत साल से लेते आए हो, अपनी ताकत दिखाओ। ये हम अपील करते हैं समाज से।
अभी देश के अंदर में जो बसपा के हालात है, बसपा जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में जो परिणाम निकल कर आई है, काफ़ी ज़्यादा नकारात्मकता भी समाज के अंदर में देखी गई, लेकिन अब विधानसभा को लेकर भी कहने की एक नई उम्मीद है क्योंकि ये गठबंधन हुआ है। बहन mayawati का जो रुख इस पूरे के पूरे चुनाव के दौरान या फिर अभी कहेंगे वर्तमान स्थिति में, जहां पर कांग्रेस SC ST के आरक्षण के वर्गीकरण को लेकर मुखर नहीं है, समाजवादी पार्टी मुखर नहीं है, लेकिन बहन mayawati ने जो मुद्दा उठाया वो देश के अंदर में अब लगातार बहन mayawati की चर्चा की जा रही, बातचीत की जा रही है। ऐसा समय समय पर आखिर क्यों होता है कि जब वक्त आता है तो ये तमाम राजनीतिक पार्टियां जो है वो पीछे उठ जाती है और कहीं ना कहीं जो ओरिजिनल जो रियल रिप्रेजेंटेटिव है ये कहीं ना कहीं समय समय पर साबित होता है, उसके बावजूद भी विश्वास नहीं बन पाता या फिर विश्वास नहीं किया जाता।
देखिए, इसकी वजह ये रही कि 2007 में हमारे पास 30% वोट था उत्तर प्रदेश में और हम सरकार में थे। ये bsp की अपेक्स पोजीशन रही है सबसे ऊंची वाली। उसके बाद आगे किन्हीं भी कारणों से हम 22% पे चले गए, फिर 19% में चले गए अगले चुनावों में, फिर हम 13% पे चले गए, फिर हम 9% पे चले गए। इस बीच में ऐसा हमने काम नहीं कर पाए कि समाज को ये विश्वास हो कि बीजेपी को हम हरा सकते हैं, और समाज को बीजेपी से खतरा लगता था। तो जब समाज ने ये देख लिया कि bsp बीजेपी को नहीं हरा सकती, तो लोगों ने 60% लोगों ने, 22% हमारा कोर वोट था, बहन जी ने कहती थी समाज मेरे साथ चट्टान की तरह खड़ा हुआ है, 22% से घट के ही 9% पे पहुंच गया, 13% आउट चला गया। ये टोटल सपा के पास गया है, कांग्रेस के गठबंधन में, सपा गठबंधन में गया है, वो 5 से 46 सांसद हो गए। 22% से सपा बढ़कर के अड़तालीस, अड़तीस परसेंट पे पहुंच गई। ये टोटल वोट हमारा वहां गया है 13%। तो वो जो है हम लोग ये नहीं प्रूफ कर पाए कि बीजेपी को हम हरा सकते हैं और बीजेपी को हराना समाज का उद्देश्य बन गया। इस चक्कर में आकर के ये इंटेलेक्चुअल समाज के नाम पर ये वोट जो है सारा सारा उधर चला गया। इसमें जो है लोगों का ये भी कहना है कि जो हमारे 10 सांसद थे 2014 से लेकर जो 19 तक रहे, वो सॉरी 19 से लेकर 24 तक रहे, इनको कुछ एक्टिविटी ऐसी दिखानी चाहिए थी कि हम बीजेपी के खिलाफ हैं। इसके लिए बहन जी ने कहा भी कि ये सांसद जो हैं पूरे पाँच साल में ये प्रूफ नहीं कर पाए कि हम जो है बीजेपी के खिलाफ हैं। ये बहन जी ने भी कहा था जब इनको निकाला था, किसी को टिकट नहीं दिया था, एक केवल गिरीश चंद जी उनको टिकट दिया था। तो ऐसी स्थिति में गलतियां हमारी भी रही, लेकिन ये बात हमें पाँच साल बाद समझ में आई। ये काम हम पहले से होते, बिल चाहे पास हो चाहे फेल हो बीजेपी के द्वारा लिया हुआ, लेकिन हमें विरोध करना है, कमी निकालनी है, जिससे कि हम समाज में ये प्रूफ कर सकें कि हम बीजेपी के खिलाफ हैं। आप फिर कब प्रूफ करेंगे कि हम बीजेपी के खिलाफ हैं? तो वो कहीं ना कहीं इसीलिए बहन जी ने कहा कि ये नेता जो दस सांसद थे ये हमारे उस दिशा में काम नहीं कर पाए, इसीलिए समाज जो है गुस्सा होकर के बसपा को छोड़ करके इंडिया गठबंधन की तरफ बीजेपी के खिलाफ चला गया। बी वो इंडिया गठबंधन से सहमत नहीं था, लेकिन उसके दिमाग में ये डर था कि अगर bsp को वोट दे दिया तो कहीं बीजेपी ना जीत जाए, जो चल रहा था, और उसमें वो कुछ हद तक सफल भी हुए। जो 400 पार की बात करते थे वो 200 पार मुश्किल से पहुंच पाए। अब ये आगे का रणनीति क्या तैयार होती है हमारी पार्टी के द्वारा, ये वक्त बताएगा, लेकिन अभी तक की सिचुएशन ये है।
akashanand के पास में फिर एक बार जो बड़ी जिम्मेदारी बहन mayawati ने दे दी है, अभी वो हरियाणा में लगातार धुआंधार उनकी जो रैली अभी जारी है तमाम दस लोकसभा सीटों पर, क्या लगता है कि जो नेतृत्व akashanand को फिर एक बार दिया गया है वो नेतृत्व और ये विधानसभा के जो चुनाव होने वाले हैं, जिस तरीके से उनकी जो भाषण भाषण करने वाली शैली है, ये कितना ज़्यादा असर कर पाएगी और क्या फिर एक बार वो जो स्वीकार करने वाला मामला है वो स्वीकार किया जाएगा?
देखिए, अगर स्वीकार वाला ही मामला देखा जाए तो जिस समय आकाश भाई को bsp मिली थी उत्तर प्रदेश में से या किसी भी स्टेट में, उस समय bsp के पास उत्तर प्रदेश में 22% वोट था, आज के डेट में 9% वोट है। लेकिन हो सकता है बहन जी अभी भी परीक्षा ले रही हों कि हो सकता है ये बच्चा जो है रिकवर कर ले। रही बात आपकी स्वीकृति की और आपकी रिजल्ट की, देखिए रिजल्ट में ही स्वीकृति आती है। अगर रिजल्ट अच्छा होगा तो that is स्वीकृति, वो एक्सेप्टेंस है।
अगर रिजल्ट सही नहीं आता तो इसका मतलब स्वीकृति नहीं है। तो अगर रिजल्ट बढ़ जाता है, ऊपर आ जाता है जिस तरीके से भी, तो ये तय करेगा। बच्चा पूरे साल स्कूल जाता है, अटेंडेंस करता है, ट्यूशन जाता है, ध्यान से पढ़ता है, बिजी रहता है, लेकिन रिजल्ट फेल आ गया। एक बच्चा स्कूल कम जाता है, ट्यूशन भी नहीं पढ़ता है, खेलता कूदता भी रहता है, थोड़े समय ही पढ़ता है, लेकिन रिजल्ट में से टॉप आ गया। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत रफली पढ़ते हैं और फटाक से पास हो जाते हैं, अच्छे नंबर ले आते हैं। मैंने देखा है जिन क्लासों में जो बच्चे बहुत ज़्यादा सीरियस रहे, अब बहुत ज़्यादा टॉपर रहे, वो आज बेरोजगार हैं। और जो सामान्य मध्यम वर्ग के जो लोग बच्चे थे वो सारे अच्छे अच्छी पोस्टों पर हैं, अच्छा अपना जीवन यापन कर रहे हैं। तो आप बहुत ज़्यादा सीरियस हैं, बहुत अच्छे ज़्यादा वो कर रहे हैं वो, या बहुत अच्छा ट्यूशन पढ़ रहे हैं, ये सफिशिएंट नहीं, आप रिजल्ट क्या दे रहे हैं। तो बच्चा, टीचर, माँ बाप क्या देखेगा, रिजल्ट क्या है। आप खूब सीरियस रहे, सब कुछ है, आप फेल हो गए। और एक बच्चा दूसरा जो भाई है वो रफली पढ़ा, उसने अच्छे नंबर ले आया, डिक्टेशन ले आया। तो आपका रिजल्ट तय करेगा कि आपने पूरे पाँच साल में क्या किया। आपका रिजल्ट जब आएगा राजस्थान और हरियाणा का या कहीं का भी या उपचुनाव का, तो वो तय करेगा कि आकाश भाई का होमवर्क क्या रहा, उसका उनका काम क्या रहा, कितनी उनकी तैयारी रही। ये मैं पहले से भी कहता आया हूँ। मैंने 2022 के चुनाव के बाद एक अपनी सोशल मीडिया पे वीडियो डाली थी अपनी फेसबुक से कि अब अगले चुनाव जो होंगे वो आकाश पे इम्पैक्ट पड़ेगा। बहन जी चाहे दस चुनाव हार जाएं, क्योंकि बहन जी का काम इतना बड़ा है कि वो जिंदगी भर चुनाव हार जाएं तब भी समाज उनके साथ खड़ा रहेगा। वह काम उनके काम बड़े हैं, लेकिन आकाश के पास ऐसा कोई स्ट्रगल नहीं है, उनको रिजल्ट ही उनको स्थापित कर पाएगा। इसलिए आगे का जो चुनाव होगा उसका इम्पैक्ट चाहे राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ कहीं पर भी हो, दिल्ली, यूपी, हरियाणा कहीं पर भी चुनाव हो, उसका रिजल्ट ऊपर आएगा, बढ़कर के आएगा, तो आकाश भाई चल पाएंगे, वरना एक्सेप्टेंस में दिक्कत आएगी। इसलिए मैं बार बार कहता रहता हूँ कि रिजल्ट जो है वो आपका होना चाहिए। तो जो आपने कहा कि उसमें रिजल्ट क्या होगा, कि क्या रहेगा, ये अब चुनाव के बाद पता चलेगा। दो महीने में चुनाव है। बाकी हम, हमारा समाज, बहन जी का आशीर्वाद, सभी लोग आकाश भाई के साथ हैं। वो इस काम को आगे बढ़ाएं। ये काम आगे बढ़ता है उनके नेतृत्व में, तो जयप्रकाश सबसे पहले उनकी भीड़ का हिस्सा बनने के लिए तैयार है। अगर मैं bsp के लिए काम कर रहा हूं तो और उसका उत्तराधिकारी akashanand जी हैं, इसका मतलब मैं akashanand जी के लिए ही तो काम कर रहा हूं।
जो मुखिया हैं, उत्तराधिकारी हैं, उसी संगठन के लिए मैं काम कर रहा हूँ, तो मैं आकाश भाई के लिए काम कर रहा हूँ। हम सब उनके साथ हैं, लेकिन रिजल्ट अच्छा आना चाहिए।
इस बात को लेकर बार-बार आपसे सवाल किए जाता है और जब भी हम चर्चा करते हैं आपसे तो वो सवाल हमेशा हमारे कमेंट बॉक्स में भरा जाता है कि आखिर बहुजन समाज पार्टी में तमाम लोगों की जो वापसी लगातार बरकरार है, बनी हुई है, लेकिन आपकी वापसी का जो सवाल का जो हल है या फिर उसका जो जवाब है वो कहीं ना कहीं नहीं मिल पा रहा। आपके पास इसका क्या जवाब?
देखिए, बुद्ध ने कहा है कि कुछ चीज़ें डाउट से शुरू होती हैं, डाउट होने भी चाहिए।
जी।
डाउट से आप क्लियरिटी की तरफ जाते हैं। अगर डाउट, हमेशा डाउट करना चाहिए, डाउट नहीं करेंगे अंधभक्त बन जाएंगे, तो फिर क्लियरिटी तक नहीं पहुंच पाएंगे, रिसर्च नहीं कर पाएंगे। तो जो जो डाउट्स थे वो धीरे धीरे लोगों के दिमाग में आ रहे हैं कि यार पता नहीं, जिन्होंने आक्रमण किया बहन जी के ऊपर उनको माफ़ कर दिया, जिन्होंने बहन जी के लिए गलत बोला उनको वापस ले करके उनको टिकट दे दिया मध्य प्रदेश में, जो लोग दूसरी पार्टी में चले गए गलत बोल करके उनको ले लिया। एफआईआर हो गई आकाश भाई के ऊपर, सेम नेचर की प्रॉब्लम थी जयप्रकाश और आकाश की, वही लेवल था वही सब कुछ था, आ, उस तक को चवालीस दिन के बाद में ले लिया। तो ऐसा जयप्रकाश में क्या गलती है कि उसको नहीं लिया गया? तो मैं तो ये कह नहीं सकता कि भाई क्या वजह है, लेकिन मैं तो अपील कर सकता हूँ कि जब बहन जी ने सबको माफ़ कर दिया तो एक माफ़ी जयप्रकाश के लिए भी बनती है। छः साल पूरे हो चुके हैं, सत्रह जुलाई को हमको, और जो है छः साल का ही नियम होता है, ज़्यादातर पॉलिटिकल पार्टीज में छः साल के लिए उनकी सदस्यता रद्द की जाती है। तो जब सब लोग काम कर रहे हैं तो हमको भी काम करने का मौका दिया जाए। हम तो कहते हैं कि ऊपर आकाश नीचे प्रकाश, आकाश भाई ऊपर काम कर लें, हम नीचे काम कर लेंगे। अगर दिक्कत है कि भाई आकाश भाई को प्रॉब्लम आ जाएगी जो लोग कहते हैं, इसलिए वापसी नहीं हो रही है, तो आप हमें वहाँ तक पहुँचने ही मत दो। आकाश भाई ऊपर काम करे, बड़े बड़े लेवल पे काम करे, हम ज़मीन में काम कर लेंगे। जब हम वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाएंगे तो रिप्लेसमेंट कैसे हो जाएगा? तो इसलिए ये तो ड्यूटी है। दूसरी बात, हमसे हमको सबसे कमज़ोर एरिया हमको दे दो, आगे भी कुछ देना चाहते हो तो सबसे कमज़ोर एरिया, सबसे कमज़ोर स्टेट और उसका सबसे कमज़ोर एरिया आप हमें दे दो। सबसे मजबूत एरिया आकाश भाई को दे दो, रिजल्ट देख लो, वो भी काम करें, हम भी काम करें। और हम तो ये कहते हैं कि हम उनके एरिया में भी काम करेंगे, मिलकर के काम करेंगे। कंपटीशन होना चाहिए, कंपटीशन से काम बढ़ता है, फूट नहीं होनी चाहिए। वो कहे मैं काम बढ़ाऊंगा, दूसरा कहे मैं काम बढ़ाऊंगा, बढ़ेगी तो पार्टी आगे।
कोई अपने क्षेत्र में काम बढ़ाता है, अपने दिखाता है कि मैं काम ज़्यादा करता हूँ, अरे तो वो भी तो पार्टी का काम है। तो पार्टी का काम करने के लिए कंपटीशन होना चाहिए। बीजेपी में होता है, कांग्रेस में होता है, सपा में होता है, सभी में होता है, हमारी पार्टी में भी होता है। तो जब होता है तो एक हिस्सा हमको भी दिया जाए, तो मैं ये अपील करता हूँ।
काफ़ी सारी चीज़ों को लेकर हमने चर्चा की है कि जिस तरीके से SC ST के वर्गीकरण, आरक्षण के वर्गीकरण का मुद्दा इस वक्त सबसे ज़्यादा गरमाया हुआ है। बहन mayawati की प्रतिक्रिया दिन ब दिन लगातार आ रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई है। सीधे तौर पर बहन mayawati का ये कहना है कि इस मसले को और इस जो निर्णय आया है इसको पलटा जाए और विशेष जो कहने की चर्चा सत्र है वो चर्चा सत्र सरकार की तरफ से बैठाई जाए। इतना ही नहीं तो ये भी अब हमने बातचीत की इस चर्चा के दौरान कि हरियाणा में जो होने वाले विधानसभा के चुनाव, इसको लेकर बसपा और जो इन लोगों का गठबंधन हुआ है, इसके आखिर क्या क्या कुछ सच्चाई है, इसके पीछे की जो वजह है वो कितनी ज़्यादा कारगर होगी और जो गठबंधन बना है उसका भविष्य आखिर क्या कुछ हो सकता है। तमाम चीज़ों को लेकर जो आपने बातें सुनी इसको लेकर आपकी राय क्या है, प्रतिक्रिया क्या है, लिखकर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे national chaupal के साथ, मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।